हेलो, गुड इवनिंग, नमस्कार। मैं Babita Tyagi, ICS coaching centre के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। अ, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, हिस्ट्री का, अ, एंश, ये अपना मॉडर्न हिस्ट्री का टॉपिक हमने स्टार्ट किया था और तीन दिन मैंने तीन टॉपिक्स कराए हैं, जिनमें दो दिन मैंने पढ़ाया था बहुत इंपॉर्टेंट शुरुआती कौन-कौन सी यूरोपियन कंपनी इंडिया में आई, जिसमें हमने फॉर्मूले से जाना था P D E D F, उन सब के बारे में डिटेल से बातचीत की थी। और कल जो क्लास हुई थी उसमें मैंने प्लासी और बक्सर को कहानी के थ्रू समझाया था कि कैसे अंग्रेज़ों की British East India company India पे धीरे-धीरे करके हावी होती गई और कैसे उन लोगों ने अपनी जड़ें जमानी शुरू की, जिस कारण उनके पास पैसा बहुत ईजिली अवेलेबल होने लग गया, क्योंकि उन लोगों ने इंडिया के एक बहुत बेहतरीन हिस्से पर, जिसमें बंगाल, बिहार, उड़ीसा आता है, इनकी दीवानी हासिल कर ली थी मुगल बादशाह से, मोहम्मद शाह रंगीला, इलाहाबाद की संधि, और कैसे अवध के नवाब शुजाउद्दौला से उन्होंने चुनार का किला लिया, पचास लाख रुपए लिए, और इसके अलावा, अ, कड़ा और इलाहाबाद के इलाके के अलावा जो बाकी था वो तो वापस कर दिया था, लेकिन फिर भी बहुत बड़े एरिया में व्यापार उनको मुफ्त में मिल गया। आज उसी सीरीज को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं कि कैसे पूर्वी भारत पर इनका अधिकार इंडिया पे अधिकार के रूप में सामने आया। आज जो टॉपिक पढ़ा रही हूँ ये जुड़ा हुआ है इन तीनों क्लासेस से। अगर आपने तीनों क्लासेस ली हैं तो ये टॉपिक आपको बहुत ईजिली समझ में आएगा, क्योंकि कहानी का अगला पार्ट है ये। अब तक हम लोग जान चुके हैं कि इंडिया में पांच कंपनियों ने कोशिश की थी P D E D F, जिनमें सबसे ताकतवर दो अगर मैं कहूँ तो इंग्लैंड वाले थे और फ्रेंच थे। फाइनली ये कंफर्म हुआ वांडीवाश के युद्ध से कि इंग्लैंड की ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ही इंडिया पर राज करने में सक्षम रहेगी, क्योंकि फ्रांस की ये कंपनी काफ़ी हद तक हार चुकी थी और वो एक तरह से मानो इनकी दया थी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की कि थोड़े बहुत हिस्सों में सिमट कर, हाँ, उनमें से दो इंपॉर्टेंट प्रांत कह लें राज्य उस टाइम नहीं थे, एक का नाम था बहमनी और एक का नाम था विजयनगर। विजयनगर जो था ना ये हिंदू बाहुल्य था और जो बहमनी था ये मुस्लिम बाहुल्य था। ये दोनों ठीक-ठाक कामकाज चला रहे थे। दो आपस में जब, अ, अलग विचारधारा हैं तो ये मान के चलिए कि इनमें लड़ाई झगड़ा होगा। विजयनगर का बंटवारा नहीं हुआ था, एक ही हिस्से में था, लेकिन बहमनी टाइम बीतने पर पांच हिस्सों में डिवाइड हुआ, जिनमें से शायद आपने सुना होगा अहमदनगर, बीजापुर, गोलकुंडा, बीदर और बरार। इन पांचों में से कहते हैं चार इकट्ठे हुए, बरार को छोड़कर चारों, और उन चारों ने अटैक कर दिया विजयनगर पर, और विजयनगर जो हिंदू साम्राज्य था दक्षिण भारत का, ये हार गया। एक लड़ाई फेमस है हिस्ट्री में, तालीकोटा का युद्ध कहा जाता है इसे, तालीकोटा का युद्ध। इसी को बहुत सारे लोग राक्षसी तांगड़ी का युद्ध भी लिख देते हैं, राक्षसी तांगड़ी, इसी को तंगड़ी भी लिख देते हैं। ये है क्या, टांगड़ी भी यही लिख देते हैं। ये एक्चुअली दो गांव का नाम है, राक्षसी तांगड़ी दो गांव थे जहां के जमीन पर ये लड़ाई लड़ी गई थी। ये मुस्लिम बाहुल्य इलाका था जहां के शासक थे, ये हिंदू बाहुल्य। जो हारता है ना आगे जाके उसका डिवीजन होना ही होना है। तो विजयनगर इस लड़ाई में हारा, बहमनी जीत गया। और बहमनी उस टाइम चार हिस्से इकट्ठे होकर लड़े थे, बरार को अलग छोड़ दें तो। तो विजयनगर का बंटवारा अलग अलग हिस्सों में हुआ। इन्हीं में से एक लेटर स्टेज में जाके एक राजवंश ने अपना हिस्सा बना लिया, जिसको लेटर स्टेज में कहा जाने लगा मैसूर का राज्य, मैसूर का प्रांत। ये मैसूर आज वाला मैसूर नहीं है, तब इंडिया का मैप ऐसा बिल्कुल नहीं था जैसा कि आज है। मैं एक हल्का सा व्यू आप लोगों को बता दूं कि उस टाइम का दक्षिण भारत कैसा था, ताकि आपको चीज़ें कॉन्सेप्ट ढंग से समझ में आ जाए। और अगर चीज़ें क्लैरिटी के साथ समझ में आएंगी ना तो लंबे टाइम तक याद भी रहेंगी, वरना रट के तुम भूल जाओगे। ये बहुत आसान कहानी है, सिर्फ कोशिश करना, ध्यान दो इस पर। और जो मैसेजेस टाइप कर रहे हैं ना, अब पढ़ लो सारे लोग, छोड़ दो इसको मैसेज टाइप करना और पढ़ लो, क्योंकि मैं देखूंगी भी नहीं वैसे तुम लिख भी क्या रहे हो। तो बेहतर है पहले इस कहानी को समझ लो, ठीक है। आप कोशिश करो, एक दो नहीं मानते हैं तो बेशक टाइप करते रहें, बाकी सब लोग सिर्फ देखो, समझो। अब कोई शेयर मत करो, कुछ टाइप मत करो। ये क्लास तुम्हारे फायदे के लिए है, ये शेयर करने के लिए क्लास नहीं है। ये नहीं है बिल्कुल कि तुम इसको शेयर करो ही करो। मन करे बाद में शेयर कर देना, ना मन करे मत करना, कम से कम जितने जुड़े हो वो समझ लेना, ये बहुत ज़रूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट। और लगभग इंडियंस को जो हिस्ट्री पढ़ते हैं ये कॉन्सेप्ट क्लियर होता ही नहीं, पूरी लाइफ उनकी समझ में नहीं आता कि ये आंग्ल मैसूर युद्ध क्या थे। आज इसको बहुत ढंग से समझा दूंगी, कोई पांचवी का बच्चा भी समझ जाएगा ऐसे कहानियों के माध्यम से, बशर्ते ध्यान देना, ठीक है। आप छोड़ दो सब लोग टाइप करना, सिर्फ मेरी बातों को ध्यान से समझो। उस टाइम के दक्षिण भारत का मैप बना रही हूँ, इसमें देखना राज्य कैसे कैसे अलग है। यहाँ आज भी है, तब भी था गोवा एज it is. Goa के ऊपर आज जो महाराष्ट्र है ना, ये पूरा इलाका तब पेशवाओं का था। पेशवा मतलब समझ जाओ मराठे, मराठे ही तो ताकतवर थे। बाद में पेशवा की पोस्ट बड़ी बना दी गई थी जब मराठों में शिवाजी हुए। फिर शिवाजी का कभी पढ़ाऊंगी मराठों में कैसे उनका फैमिली ट्री था। लेटर स्टेज आते आते पेशवा इंपॉर्टेंट बन गए और ये इतने ताकतवर बन गए कि दिल्ली तक भी इनका जो था वो नाम चल पड़ा था। पेशवाओं के नीचे की तरफ का इलाका था ये, इसको उस टाइम कहा करते थे, ये था मैसूर। तो देखो आज का मैसूर छोटा है, तब मैसूर एक बड़ा प्रांत था। ये विजयनगर की लड़ाई में हारने के बाद एक राजवंश ने इसको बनाया था, बसाया था। इसके नीचे जो ये पतला सा हिस्सा देख रहे हो ना, ये वाला, ये था त्रावनकोर, आज के केरल का हिस्सा त्रावनकोर। आज भी त्रावनकोर एक जगह है। इसका नाम मैसूर, ये पेशवाओं का इलाका, मराठों का इलाका, ठीक है। अब देखो यहाँ पे पेशवाओं के इलाके के साथ एक बहुत बड़ी प्रॉपर्टी थी जिसको कहते थे हैदराबाद के निज़ाम की प्रॉपर्टी। तो हैदराबाद के जो निज़ाम है ना, उनका इलाका था। इसके ऊपर का एक इलाका, ये वाली पट्टी मान लो, ये, इसे कहा जाता था उत्तरी सरकार। उत्तरी सरकार।
ठीक है। और ये निजाम का काफ़ी नीचे तक इलाका था, पूरा नीचे तक इनका इलाका था। और फिर यहाँ पे एक इलाका था, ये मान लीजिए, ये जो बीच का हिस्सा देख रहे हैं आप, इसे कहा जाता था उस टाइम में कर्नाटक। कितनी अजीब बात है, आज कोई कर्नाटक देखेगा मैप पर तो आज कर्नाटक यहाँ है, लेकिन तब कर्नाटक कहाँ था? जो उस टाइम का तमिलनाडु का हिस्सा है ना आज आपका, वो उस टाइम का कर्नाटक था। और इसी में पड़ता था मद्रास और पौंडीचेरी, यानी उस टाइम का मद्रास और पुदुचेरी या पौंडीचेरी ये किसके अंडर आते थे? कर्नाटक के अंडर। आज ये आते हैं तमिलनाडु के अंडर। तो कितना अलग है देखो, हिस्ट्री को समझने पर फोकस रखना। ये मैंने हिस्से इसलिए दिखाया क्योंकि इन्हीं से आप समझ पाओगे कि आंग्ल मैसूर युद्ध क्यों हुए, किन कारणों से हुए। ऊपर की हिस्ट्री हमने थोड़ी सी जान ली थी प्लासी बक्सर में, आज हम इसको फोकस करके पढ़ेंगे। उम्मीद करती हूँ सबकी समझ में ये मैप आ गया होगा। ये पूरा इलाका पेशवाओं का है, मराठे, उनके बाद के पेशवा, इनके बिल्कुल साथ लगते हैं निज़ाम, जो हैदराबाद के नवाब थे वो सब निज़ाम के नाम से जाने जाते हैं। मैसूर आज के कर्नाटक में छोटा हिस्सा है, तब बहुत बड़ा प्रांत था मैसूर। और मैसूर के साइड में ये था कर्नाटक, जो आज मैसूर है ना वो कर्नाटक में पड़ता है, तब कर्नाटक का मतलब था आज का तमिलनाडु। उसी में समाया हुआ था पौंडीचेरी और उसी में समाया हुआ था मद्रास, ठीक है। और ये एक नीचे छोटा पतला सा हिस्सा था केरला के पास, जिसे कहते थे त्रावणकोर। अब ध्यान से समझो, मद्रास में अंग्रेजों ने किलेबंदी की थी। मैंने कल भी बताई थी सेम बात परसों की क्लास में। अगर आप क्लासेस को ध्यान से समझते हैं तो आपको पता है कि मद्रास में उन्होंने एक फोर्ट बनाया था, फोर्ट जॉर्ज, और कलकत्ता में भी एक फोर्ट बनाया था, फोर्ट विलियम, सेंट विलियम, कल बताया था, जिसकी किलेबंदी के चक्कर में siraj-ud-daulah ने मना किया था और लड़ाई हुई थी, जिसको आप plasi ka yuddh कहते हैं। तो अब क्या हुआ देखो, ये मैप अगर समझ में आ गया तो कहानी बहुत आसान है। अंग्रेजों ने बंगाल, बिहार, उड़ीसा की दीवानी तो हथिया ली बक्सर के युद्ध के बाद, वहां से पैसा उनके पास आने लगा। अब पैसा आएगा तो सेना बढ़ा लेंगे, शस्त्र अस्त्र बढ़ा लेंगे, यानी वो स्ट्रांग बन जाएंगे। उन्होंने पूर्वी भारत पे कब्जा जमा लिया। भारत का एक बहुत बढ़िया इलाका जहां से खूब पैसा आता था, खूब व्यापार होता था, उस पे कब्जा हो गया ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का। तो अगर मैं यहाँ BEIC लिखूं तो समझ जाना भारत का वो हिस्सा जिसमें इनका कब्जा है। अब इसके बाद इनकी नज़र यहाँ जाएगी साउथ में, क्योंकि लगता इलाका है। देखो अब ध्यान से क्या हुआ, निज़ाम जो है ना, इनकी दिक्कत थी, इनका कोई एक स्टैंड नहीं था, ये ढुलमुल रवैये के थे। कभी ये इंडियंस के पक्ष में खड़े हो जाते, कभी ये अंग्रेजों के पक्ष में खड़े हो जाते। इन्होंने सबसे पहले क्या किया, इनको लगा कि BEIC अगर बंगाल, बिहार, उड़ीसा को जीत सकती है तो वो हमारे ऊपर भी अटैक कर सकती है, तो क्यों ना मैं पहले ही उनको खुश करने के लिए उत्तरी सरकार वाला इलाका ना, बिना किसी कारण के, बस ऐसे ही डर के कारण, निज़ामों ने उत्तरी सरकार का इलाका किसको दे दिया, BEIC की, जी आप रखो और कल को कोई मेरे ऊपर अटैक करे ना मेरा पड़ोसी, तो मेरी मदद कर देना। फ्री में एक इलाका BEIC को किसने सौंप दिया, निज़ाम ने। अभी निज़ाम को पता नहीं कि ये कितने ताकतवर हैं या कमजोर हैं, पहले इलाका कि मैं सेफ रहूं।
निज़ाम की, की चिंता खत्म हुई लगभग। मराठों की बात करें, पेशवाओं की, पेशवाओं का ना बहुत बड़ा नाम था, बहुत बड़ा। आप ये देखो, पेशवाओं के जो ये पानीपत की तीसरी लड़ाई हुई हुई है पानीपत में, लेकिन लड़ने कौन आया? मराठे। तो मराठे कोई कमजोर नहीं, मराठे बहुत बड़ा नाम है, बहुत ही बड़ा। मराठों के ऊपर अटैक करने से पहले हजार बार सोचेगी बीईआईसी, करेगी अटैक लेटर स्टेज में, ऐसा नहीं कि अटैक नहीं करेगी, लेकिन स्टार्टिंग में पेशवाओं का एक दबदबा था और बीईआईसी इतनी मूर्ख बिल्कुल नहीं है कि तुरंत से मराठों से लड़ने लग जाए और यहाँ से भागने का रास्ता बनाए। तो बीईआईसी ना तो निज़ाम के ऊपर अटैक करने वाली है, उन्होंने पहले ही उनको हिस्सा दे रखा है, ना ही पेशवाओं के ऊपर। कर्नाटक जो है ना, ऑलरेडी बीईआईसी का दोस्त मान लो, क्योंकि कर्नाटक में ही पड़ता था मद्रास, और जहां ऑलरेडी ये लीज पे लेके अपना किला बना चुके हैं, तो मद्रास के ऊपर ये अटैक नहीं, अभी अपना ही तो किला है, ये अपने ही इनके मान लो उठ बैठ टाइप के आदमी हैं। त्रावनकोर जो है ना, ये भी बीईआईसी का पक्षधर है, यानी चारों तरफ से अगर नज़र उठा के देखें तो बीईआईसी ना इनके ऊपर अटैक करने वाली, ना पेशवाओं के ऊपर, ना कर्नाटक के ऊपर, ना त्रावनकोर। बचा कौन? मैसूर। तो मैसूर का जो राजा था, जो हेड था, उसकी समझ में आ गया कि भैया अगला टारगेट मैं हूँ। इस बंगाल, बिहार, उड़ीसा के बाद दक्षिण में तो आएंगे ही आएंगे, लेकिन अगला टारगेट दक्षिण में अकेला मैं बनूंगा, पहला जो बलि का बकरा बनेगा। ये बात पहले ही समझ गया समझदार राजा, और उस राजा का नाम था हैदर अली। स्टार्टिंग से राजा बिल्कुल नहीं था। उम्मीद करती हूँ मैप समझ में आ गया। अगर मैप समझ में आ गया ना तो बहुत आसानी से सारी कहानी समझ में आएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब क्या हुआ देखो, विजयनगर से हारने के बाद, जब विजयनगर हारा तो एक इलाका डेवलप हुआ जिसका नाम है मैसूर। मैसूर में एक आदमी है जिसका नाम है हैदर अली। ये मैसूर की सेना में एक महज सैनिक के रूप में आया था, लेकिन अपनी काबिलियत के दम पे ये धीरे धीरे आगे बढ़ता गया और 1761 आते आते हैदर अली मैसूर का शासक बन के बैठ गया। पहले ये अपनी सेना का सेनापति बना और इन्होंने एक एरिया के फौजदार बने थे। ये फौजदार मतलब उस एरिया का हेड, फौज का हेड मान लो। और ये एरिया जिसकी मैं बात कर रही हूँ इसका नाम है डिंडीगुल। डिंडीगुल में इन्होंने आधुनिक शस्त्रागार बनाया, आधुनिक शस्त्रागार। अच्छा, एक चीज़ और मैं बता दूं, मैसूर को क्यों टारगेट बनाने वाली थी बीईआईसी? कुछ पैसा मिलेगा तभी टारगेट, किसी सूखे इलाके में बीईआईसी नहीं जाती। मैसूर को टारगेट बनाने के कारण थे। पहला कारण, मैसूर एक तो बहुत ज़्यादा रिच था, समृद्ध था। मैसूर में कृषि बहुत बढ़िया थी, खेती बहुत अच्छी थी। मैसूर में व्यापार बहुत बढ़िया था, क्योंकि मैसूर के पास अपना पर्सनल बंदरगाह था। माहे जो पड़ता था ना, वो मैसूर के, आज केरला के इलाके में है, तब इसके इलाके में था। चाहे वो था फ्रांसीसियों के हक में, फ्रांसीसियों का कब्जा था, लेकिन हाँ व्यापार के लिए यूज़ करता था इसको मैसूर भी। अपना खुद का बंदरगाह, अपनी टेरिटरी में अपनी खेती बहुत अच्छी, अपना व्यापार अच्छा। और देखो इसके अलावा इनके पास चंदन की लकड़ी के बहुत बड़े बड़े जंगल थे, और आप जानते हैं आज भी चंदन कि लकड़ी का बहुत बड़े पैमाने पे एक बहुत बड़ा ये मान लीजिए कि एम्प्लॉयमेंट का तरीका है। आज भी सरकार ना, आप लोग विश्वास नहीं करेंगे, मैं खुद एनडीए जो खड़गवासला है पुणे महाराष्ट्र में, यहाँ गई थी, तो वहाँ हमने, बहुत बड़ा एरिया है, बहुत बड़ा एरिया कवर है, पूरा पहाड़ियों से घिरा। तो वहाँ ना कहीं कहीं रात में पेड़ों के पास एक एक आदमी खड़ा था, पूरा आ, मतलब जैकेट वैकेट पहने हुए। तो हमने उनसे पूछा, जो अधिकारी हमारे साथ थे, भाई ये ऐसे पेड़ों के पास आदमी क्यों खड़े हैं? तो उन्होंने बताया कि ये चंदन के पेड़ हैं और हर एक पेड़ पे एक आदमी खड़ा हुआ है। वो कहीं कहीं पर थे, तो बताया कि चंदन के पेड़ों की ना तस्करी होती है बहुत बड़े पैमाने पर, बहुत महंगे बिकते हैं, तो उनकी सेफ्टी के लिए एनडीए के अंदर एक एक आदमी तैनात था। इमेजिन करो, आज जब ये इतने इंपॉर्टेंट हैं तो तब भी तो व्यापार होता था चंदन की लकड़ियों का। तो चंदन की लकड़ियां बहुतायत में किसके पास थी? मैसूर के पास। तो इसका मतलब फायदे का काम था। इसके अलावा, चंदन के अलावा यहाँ ना रेशम का व्यापार भी था। आप आज भी जानते हैं कर्नाटक में रेशम का बहुत बड़ा बिजनेस है, तो रेशम का व्यापार तब भी इंपॉर्टेंट था, आज भी इंपॉर्टेंट है। रेशम के कारण ये लोग रिच थे, चंदन की लकड़ियों के पूरे पूरे जंगल थे इनके पास, कृषि इनकी बढ़िया थी, ये फाइनेंशियली इनका स्टेटस बहुत बढ़िया था। तो हंड्रेड परसेंट बी आई सी इनके ऊपर अटैक करेगा ही करेगा। इस बात से कौन अवगत था पहले से? हैदर अली। इसलिए हैदर अली ने डिंडीगुल में आधुनिक शस्त्रागार बनाया कि भैया कल को मेरे ऊपर अटैक करने आए तो मेरे पास ऐसे शस्त्र होने चाहिए कि मैं कम से कम उनसे लड़ने के लायक तो रहूं। और इसने इसमें मदद ली थी फ्रांसीसियों की, फ्रांस की। ये फ्रांस ना मैसूर का बहुत अच्छा दोस्त साबित होगा। ये हर टाइम पर फ्रांस जब जब बन पड़ेगा, भाई अपना ही टाइम अच्छा ना हो तो फिर फ्रांस क्या करता, जैसा कि हुआ था मैं आगे बताऊंगी। लेकिन फ्रांस ने कोशिश ज़रूर की कि जब जब ज़रूरत पड़ी, चाहे हैदर अली को और चाहे टीपू सुल्तान को, इन दोनों की टाइम टू टाइम मदद की है फ्रांस ने। कारण, फ्रांस की ईस्ट इंडिया कंपनी को टक्कर दी थी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने, और इन दोनों बाप बेटों की लड़ाई भी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ है। तो भाई दुश्मन का जो दुश्मन है वो तो दोस्त बन गया ना, उस हिसाब से इस एंगल को देखते हैं। तो कारण समझ में आ गए कि क्या कारण था कि हैदर अली पे अटैक होने वाला था। हैदर अली ना थोड़ा परेशान था। क्यों? क्योंकि हैदर अली को अभी मैंने बताया टैक्स देना पड़ता था। टैक्स किस किस को देना पड़ता था? एक तो मराठे इनसे टैक्स लेते थे, ताकतवर थे, चौथ के नाम पर टैक्स जाता था, और एक इनसे मुगल शासक भी टैक्स लेते थे, मुगल शासक भी। यानी पैसे का एक बड़ा हिस्सा ऐंठ रहे थे इनके ठीक ऊपर वाले और दिल्ली में बैठे हुए मुगल शासक। जब ये धीरे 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 ग्रोथ कर रहा था, कहते हैं जो आदमी कोशिश करता है ना, किस्मत भी, भाग्य भी उसका साथ देता है, भगवान भी उसका साथ देता है। इसका साथ दिया किस्मत ने, क्योंकि इसी दौर में 1761 में पानीपत की तीसरी लड़ाई हो गई। और पानीपत की तीसरी लड़ाई आप सभी जानते हैं मराठों और अहमद शाह अब्दाली के बीच थी, मराठों और अहमद शाह अब्दाली। और आप ये लोग ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि इस लड़ाई में कौन जीता था? अब्दाली जीता और मराठे हारे। ये मराठों की हार किसका फायदा दिख रहा है? हैदर अली का। क्योंकि भाई दुश्मन जिसको हम हर छः महीने में टैक्स दे रहे हैं। अगर वो हार गया तो कहीं ना कहीं तो उसको थोड़ा डर मन में बैठ गया ना, और उस डर का फायदा उठाएगा मैसूर का जो मेन आदमी है जिसका नाम है हैदर अली। तो किस्मत ने साथ दिया और हैदर अली का जो दुश्मन था, जो सबसे करीब था उसके, एक बार दोबारा मैप में पहुंचते हैं, देखो देखो मैसूर, इनके ऊपर अटैक कौन कर सकता था? सबसे करीबी ताकतवर पेशवा। और पेशवा की हिम्मत इसीलिए है क्योंकि पेशवाओं का नाम बहुत बड़ा है। बीईआईसी भी अटैक नहीं कर रही अभी, तो पेशवाओं को तो बहुत आसान दिखता है, तुरंत से किसके ऊपर अटैक करो? मैसूर, और इनसे कितना भी पैसा ले लो, संधि कर लो, पैसा ले लो, जो मन करे। अब किस्मत ने मैसूर का साथ दिया और पेशवा जो थे इन लोगों को मेंटल टेंशन हो गई क्योंकि इनको पानीपत में तीसरी लड़ाई लड़नी पड़ी। उस दौर में मैसूर को उभरने का टाइम मिल गया और मैसूर का शासक कुछ सालों में बढ़िया अपनी सेना खड़ी कर गया क्योंकि उसके मन से डर निकल गया था। तो मैसूर के हैदर अली को एक अच्छा शांति का काल मिल गया जब मराठों के ऊपर अटैक हुआ, जो तीसरा पानीपत का युद्ध था। ठीक है, इसके बाद देखो क्या हुआ। अब मराठों से थोड़ा सा मेंटली फ्री है, लेकिन इसके बाद दोबारा से कुछ साल बीते और मराठों ने वापस से अटैक कर दिया। बार बार अटैक करते थे, किसके ऊपर अटैक कर दिया अब? मैसूर के ऊपर। लेकिन तब तक मैसूर संभल चुका था और मैसूर जानता था कि मराठे थोड़ा सा होश में आते ही मेरे ऊपर अटैक करेंगे। मराठों ने मैसूर पे अटैक किया तो बहुत चालाकी से बीईआईसी ने जो इनके पड़ोसी थे ना निज़ाम, निज़ामों को कहा कि भैया पहले से ही मैसूर दुखी है क्योंकि उत्तर की तरफ से अटैक किसने कर दिया? मराठों ने, तुम भी जाओ और अटैक कर दो। देखो कितने चालाक हैं बीईआईसी वाले, हमें लड़वा रहे हैं आपस में। भाई हमारे जो ये लोग थे देखो क्या करवा रहे हैं। पेशवाओं ने अटैक किया मैसूर के ऊपर, बीईआईसी किसको सिखा रही है? निज़ाम को कह रही है तुम भी जाओ अटैक करो मैसूर के ऊपर। मैसूर का शासक कौन है? हैदर अली। बहुत समझदार आदमी, पढ़ा लिखा नहीं था लेकिन ज्ञानी था। ज्ञान होने के लिए किताबी ज्ञान की जरूरत नहीं है, प्रैक्टिकल नॉलेज होना बहुत ज़रूरी होता है। तो मैसूर के हैदर अली ने बहुत समझदारी से इन लोगों से एक संधि कर ली, पेशवाओं से, मराठों से। और उस संधि में क्या कहा कि भैया तुम मेरे ऊपर जो अटैक कर रहे हो एक संधि कर लेते हैं, मैं हार मान लेता हूँ, कोई बात नहीं, बैठ के पैंतीस लाख रुपए तुम्हें दे दूंगा। पैंतीस लाख। पेशवाओं को क्या चाहिए था? पैसा। पैसे के लिए तो युद्ध थे। पेशवाओं को पैंतीस लाख मिला, पेशवा तुरंत पीछे हट गए। एक मिडिल मैन खोजा, एक बिचौलिया खोजा और निज़ामों को कहा यार तुम क्यों इनसे पंगे ले रहे हो, बीईआईसी आज तुझे उकसा के लड़ाई करवा देगी, कल बीईआईसी वापस जाएगी तो फिर तुझे मैसूर परेशान करेगा, क्यों लड़ रहा है, बीच में क्यों आ रहा है। मैसूर के शासक ने जब ये इसके पास भेजी ये बात तो निज़ाम तुरंत पीछे हट गए। वैसे भी ढुलमुल थे, इनका कोई स्टैंड नहीं था, कोई इनके प्रिंसिपल्स वैल्यूज नहीं थी। तो निज़ाम भी पीछे हट गए, पेशवा भी पीछे हट गए, लेकिन बीईआईसी जो मद्रास में बैठी थी इन्होंने अटैक कर दिया। ना मद्रास जब ये अटैक हुआ ना निज़ाम आए ना पेशवा, यानी मेंटली फ्री हो गया हैदर अली। और अब बहुत अच्छी तरह से मद्रास की तरफ से आने वाले बीईआईसी को इसने घेर लिया और ये बड़ा मज़ेदार युद्ध हुआ। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध है जिसके बारे में मैं बात कर रही हूँ। ये प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध 1767 में स्टार्ट होता है और दो साल चलता है।
1767 से 69। इस युद्ध में इतनी बुरी तरह से बीईआईसी हारी कि हार के इनको सिर छुपाने की जगह नहीं मिली। ना निज़ामों ने इनको शरण दी, ना पेशवाओं ने, दोनों पैसे खाए बैठे थे। और जो ये फाइनली जब ये लड़ के परेशान हो गए ना, तो इनको अपना ही पुराना गढ़ दिखा और ये भाग के घुस गए मद्रास में, जहां इन्होंने किलेबंदी कर रखी थी। हैदर अली कोई ऐसा छोटा मोटा आदमी नहीं है, बड़ा राजा था। हैदर अली सेना लेके, बढ़िया सेना थी, फ्रांसीसियों से उसने पूरा प्रशिक्षण दिलवा रखा था। हैदर अली अपनी सेना के साथ पहुंचा मद्रास और इनके किले के अंदर घुस के इन लोगों ने जब देखा कि भैया अब तो बात हाथ से निकल गई, अब तो मरना निश्चित है, तुरंत हाथ पैर जोड़ दिए और माफ़ी मांगने लग गए। हैदर अली शांत प्रकृति का आदमी था, तुरंत से माफ़ी दे दी और कहा कि ठीक है संधि कर लो। संधि हुई, क्योंकि मद्रास में हुई है तो पहले युद्ध का अंत हुआ मद्रास की संधि से। और इस संधि में ना हैदर अली बैठा हुआ था और जो ये बीईआईसी के आदमी हैं ये खड़े हुए थे। आपको पता होगा कि बैठता वो है जिसकी इज्जत ज़्यादा होती है और नीचे जो स्तर पे आदमी उसको खड़े रहना पड़ता है। यानी पहले आंग्ल मैसूर युद्ध में हैदर अली की इंपॉर्टेंस ज़्यादा थी क्योंकि हार गई थी बीईआईसी कंपनी के आदमी और वो खड़े हुए थे। संधि की शर्तें तय करने वाले खुद हैदर अली हैं। इसमें लिखित में क्या था, पहला, जितनी क्षतिपूर्ति हुई दो सालों में, पैसा खर्च होता है ना सेना पे, वो सारी बीईआईसी देगी। और बीईआईसी बोली हाँ जी दे देंगे, क्योंकि हारे हुए हैं, जो कहेगा मानना पड़ेगा। सेकंड, अब के बाद अगर मेरे ऊपर, मतलब मैसूर कह रहा है, अगर मेरे ऊपर कोई भी आक्रमण होता है, आक्रमण करने वाले कौन होंगे, मराठे, ये पहले से पता है, मराठे ही आक्रमण करेंगे, पास में वही हैं। तो उन्होंने कहा मेरे ऊपर अगर आक्रमण होता है ना, मैसूर कह रहा है हैदर अली, तो तुम्हें अपनी सैनिक सहायता मुझे देनी पड़ेगी। तो बीईआईसी ने कहा जी दे देंगे सैनिक सहायता। ये ऐसी बातें हैं जिनसे ये दिख रहा है कि हैदर अली कितना नंबर वन है, जो चाह रहा है वो करवा रहा है। मद्रास की संधि हो गई, ठीक है भैया, सब अपने अपने घर चले गए। कुछ टाइम बाद, मद्रास की संधि के कुछ टाइम बाद ही पहला युद्ध खत्म हो गया, दोबारा से मराठों ने इन पे अटैक कर दिया। इस आ, अच्छा इन्होंने नहीं, 1775 में क्या हुआ, ये संधि हुई, दो चार साल ठीक है भैया, जैसे काम चला चल गया। 1775 बीईआईसी ने अब मराठों पे अटैक कर दिया। फर्स्ट आंग्ल मराठा युद्ध। अब मैसूर नहीं लिख रही मैं, अब मैं मराठा लिख रही हूँ। कभी इसको डिटेल में पढ़ाऊंगी। तीन युद्ध हुए थे, इनके क्या परिणाम निकले, उनका इतिहास पे क्या प्रभाव रहा। आज इसको नहीं पढ़ाना है, सिर्फ बीच में आया इसलिए बता रही हूँ। अंग्रेजों ने, बीईआईसी ने किसके ऊपर अटैक कर दिया, मराठों के ऊपर। तो मराठों के मन में आया कि यार ये बीईआईसी कल तक तो मुझे आ, मतलब बहुत बड़ा मानता था, आज मेरे ऊपर अटैक कर दिया, कोई नहीं, इसको भविष्य आने में, भविष्य में देख लेंगे। बीईआईसी के इस अटैक से ये मान लो कि मराठों के मन से उतर गई बीईआईसी। इसीलिए जब सेकेंड आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ, सेकेंड आंग्ल मैसूर युद्ध, अब मैसूर है मतलब हैदर अली, तो इस युद्ध में देखना अब क्या हुआ, एक तरफ आ गए ये अपना आ, हैदर अली, हैदर अली का साथ देगा अब मराठे, और फिर निज़ाम जो ढुलमुल हैं, कभी इधर कभी उधर, ये भी साथ आ गए कि भाई हम भी लड़ लेंगे। यानी तीन बड़े हिस्से अब लड़ेंगे BEIC से। BEIC फर्स्ट युद्ध में कौन था? वो दोनों अलग हो गए थे ना, सिर्फ अकेला हैदर अली और BEIC लड़े। अब उस फर्स्ट के बाद इन पे अटैक हो गया, तो सेकंड में मराठे जब देख लिया ना भाई मेरे भी ऊपर अटैक कर रहे हैं, तो अपने जाके अपने दोस्तों के साथ भाई ये कल को ये तो हम तो सगे हैं, ये तो फिर भी विदेशी हैं, इकट्ठे हो गए। बीच में निज़ाम पलड़ा चेंज कर गए और वापस जाके किसके साथ खड़े हो गए? BEIC। इनका कभी भरोसा नहीं था, कुछ भी कर सकते थे। हैदर अली मराठे, अंग्रेज़ों ने देखा कि अगर मराठे इनके साथ हैं और निज़ाम, तो फिर हमारा जो पासा है ना वो पलट सकता है। बहुत चालाकी ने BEIC के मराठे और निज़ामों को अपने फेवर में ले लिया और इन दोनों को सुस्त कर दिया। ये दोनों जो है ना इनएक्टिव हो गए, यानी अकेला कौन पड़ गया? हैदर अली। और जब हैदर अली अकेला पड़ गया तो कहीं ना कहीं बात भारी पड़ेगी। खैर संभाला इसने, स्टार्टिंग बहुत बढ़िया रही। 1780 में ये युद्ध स्टार्ट हुआ था। सेकेंड युद्ध जो हुआ था वो 1780 में स्टार्ट हुआ था, 1780, और ये चला था 84। स्टार्टिंग में बहुत पॉजिटिव रहा, हैदर अली के पक्ष में रही हर बात। 1782 आते आते बातें थोड़ी सी बिगड़ने लग गई, क्योंकि वो BEIC के पक्ष में जाने लगे, वो जीतने लग गए कई जगहों पर। युद्ध लंबा टिक रहा था तो ये मान लो कि परेशानी बढ़ती जाएगी, जितना लंबा युद्ध चलेगा परेशानी दोनों पार्ट पे बढ़ेगी। इस 1782 में ना अचानक नेचुरल डेथ, हैदर अली की मृत्यु हो गई। BEIC ने बिल्कुल नहीं मारा, ये नेचुरल डेथ थी इनकी, ये एक्सपायर हो गए। और ये एक्सपायर हो गए, कहते हैं 3-4 दिन तक तो BEIC को पता ही नहीं चला कि हैदर अली मर गए। इतनी ज़्यादा यूनिटी थी उनकी सेना में कि हाहाकार नहीं मचा। जनरली युद्ध में अगर राजा मरता था ना तो सेना के पैर उखड़ जाते, सेना भाग जाती, लड़ने नहीं आते। हैदर अली की मौत का किसी को पता ही नहीं चला कई दिन तक, क्योंकि तुरंत रातों रात इनके बेटे ने अपना काम संभाल लिया, जिनका नाम था टीपू सुल्तान। मैसूर का शेर कहलाते हैं टीपू सुल्तान। बहुत पहले एक नाटक आता था the sword of टीपू सुल्तान, बहुत बड़ा नाम है टीपू सुल्तान का साउथ इंडिया में, मैसूर के दूसरे बड़े शासक, क्योंकि पहला था हैदर अली पिताजी। और देखो कितनी बड़ी बात है, कल जब मैंने तुम्हें क्लास में पढ़ाया तो बताया था कि मीर जाफर जैसे गद्दारों के कारण siraj-ud-daulah हारा और मारा गया। हारा तो क्या, लड़ाई तो हुई नहीं, फिर भी हार मानी गई और उसका मर्डर हो गया। ये देखना कितनी अच्छी बात है कि पिताजी चल बसे, बेटे ने कभी पिताजी के खिलाफ काम नहीं किया, कभी प्लानिंग नहीं की। इंडिया की हिस्ट्री जब पढ़ते हैं ना तो देखते हैं लगभग लगभग इंडिया को हराने में इंडियंस का कहीं ना कहीं हाथ रहा। लेकिन ये कितनी अच्छी बात है कि पिताजी चल बसे हैं, बेटे ने ऐसे काम संभाला कि बाहर के आदमी को कानों कान खबर नहीं हुई कि हैदर अली की डेथ हो गई है। टीपू सुल्तान काम संभाल रहे थे, पर तुरंत से काम संभालने में थोड़ा बहुत गड़बड़ रहती है और उस टाइम धीरे धीरे करके BEIC हावी हो गई। हावी तो क्या हुई, ये मान लो कि हाँ कहीं ना कहीं फर्क पड़ गया पिताजी के जाने के बाद। और जब ये युद्ध खिंचते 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 4 साल पकड़ गया तो टीपू सुल्तान भी परेशान हो गया और BEIC भी।
फाइनली दोनों सोच रहे हैं कैसे युद्ध से हमें छुटकारा मिले। बहुत साल बीत गए और इस युद्ध से छुटकारा पाने के लिए इन लोगों ने एक संधि कर ली जिसका नाम है मंगलौर की संधि। मंगलौर की संधि। इस संधि में क्या हुआ, दोनों ने एक दूसरे से जो छीने थे ना, विजित क्षेत्र थे, वापस कर दिए। भाई ये तेरे अपने इलाके, ये मेरे, मुझे दे दे। जो एक दूसरे के युद्ध बंदी बनाए ना, ये बंदी तेरे, ये मेरे। मतलब ये मान लो कि इसमें दोनों ने लगभग लगभग एक दूसरे को, ठीक है भैया तेरा सामान तेरे पास, मेरा सामान मेरे पास, तो ठीक है इसका एंड करते हैं। सत्रह सौ चौरासी में द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध का खात्मा हो गया। इसके बाद भी चीज़ें चलती रही चलती रही। बीईआईसी को शांति नहीं थी, उन्हें लग रहा था कि कैसे ना कैसे करके हम मैसूर को अपने कब्जे में लेंगे। पाँच सात साल बाद फिर वापस आ गए। तीसरा, इसका कारण तो खैर हैदर अली खुद भी थे एक तरह से, 1790 से 92। अब हुआ क्या, हैदर अली, ये जो टीपू सुल्तान है ना, इन्होंने त्रावणकोर, मैंने अभी ड्रॉ करके आपको दिखाया था त्रावणकोर, देखो ये था त्रावणकोर, और ये बताया था कि बीईआईसी का दोस्त था त्रावणकोर। तो हैदर अली ने, ये टीपू सुल्तान ने क्या किया, त्रावणकोर पे आक्रमण कर दिया। त्रावणकोर पे आक्रमण करने का मतलब किसको उकसा रहे हैं, बीईआईसी को। बहाना मिल गया बीईआईसी को और उन्होंने कहा भाई इसने हमारे इलाके पे अटैक किया है, अब हम युद्ध करेंगे ही करेंगे। और एक छोटी सी बात का बतंगड़ बनते हुए तीसरे आंग्ल मैसूर युद्ध की पृष्ठभूमि तैयार हो गई। तो त्रावणकोर पे आक्रमण करना एक कहीं ना कहीं कारण, तात्कालिक कारण कह लो, जिसके कारण ये थर्ड आंग्ल मैसूर युद्ध छिड़ा। इस युद्ध में, थर्ड युद्ध में भी बुरी तरह से हार हुई टीपू सुल्तान की। और इस युद्ध में हार जो हुई ना टीपू की, तो ये बहुत करारी हार थी और टीपू सुल्तान की राजधानी तक घुस के पहुंच गई बीईआईसी। टीपू सुल्तान के मैसूर की राजधानी थी श्रीरंगपट्टनम। श्रीरंगपट्टनम। एक खास बात बता दूं, इस हार का एक बड़ा कारण क्या था, इस युद्ध में ना, जो पिछले युद्ध में पिताजी ने, याद है हैदर अली ने अपने साथ जोड़ लिया था निजामों को और मराठों को, क्योंकि मराठों के ऊपर भी अटैक कर दिया था आंग्ल, मतलब अंग्रेजों ने। इस युद्ध तक आते आते मराठे चिढ़ने लग गए थे टीपू सुल्तान से। कारण था, बहुत सारी किताबें कहती हैं कि टीपू सुल्तान ना धर्मांध था और उसने जबरदस्ती लोगों का धर्म परिवर्तन कराया, ठीक वैसे जैसे उत्तर भारत में औरंगजेब ने करवाया था। औरंगजेब ने तलवार के बल पे ही तो लोगों को जबरदस्ती धर्म परिवर्तन करवाया ना, बहुत सारे लोगों को। इनफैक्ट औरंगजेब ने देखो सिखों के नौवें गुरु गुरु तेग बहादुर जी का भी सर कलम करवा दिया था, क्योंकि वो अपना धर्म बदलने को तैयार नहीं हुए थे। तो सोचो आम जनता को कितना मारा होगा, कितना परेशान किया होगा। कहते हैं दक्षिण भारत में वही सेम काम कर रहा था टीपू सुल्तान, और मराठे आप अच्छी तरह जानते हैं हिंदू धर्म को आगे बढ़ाने वाले थे। तो मराठों के मन में ना खटास पैदा हो गई टीपू सुल्तान के प्रति, क्योंकि वो जबरदस्ती से लोगों का धर्म परिवर्तन करवा रहा था। तो कहीं ना कहीं उस चीज़ ने एक रोल प्ले किया। और इस बार जो लड़ाई झगड़े में दो गुट बने, उन गुटों में देखो क्या हुआ। एक तरफ टीपू अकेला रह गया, वर्सेस हुआ BEIC प्लस निज़ाम। निज़ामों का तो खैर क्या था, कभी इधर कभी उधर वाला काम था, लेकिन फिर भी। और यहाँ आ गए मराठे कह लो या पेशवा कह लो, एक ही चीज़ है अब ये। तो सेकंड वाला जो युद्ध था उससे उल्टा हो गया अब ये। वर्सेस तो सेम है, लेकिन सेकंड में पिताजी ने इन दोनों को अपने साथ जोड़ा था। अब बेटे के टाइम में धर्मांध होने के कारण, क्योंकि इन्होंने धर्म परिवर्तन जबरदस्ती कराया ना, इस बात से मराठे चिढ़ गए और वो इस बार किसके ग्रुप में आ गए, BEIC के ग्रुप में। तो कहीं ना कहीं इंडियंस में आपसी फूट धर्म के नाम पर तब भी थी और आज भी है। हम तब भी नहीं जागे और हम आज भी इन चीज़ों में उलझे रहते हैं। अभी दिल्ली का एग्जाम्पल आप सबके सामने है। चलिए, इस तीसरे युद्ध में टीपू की बुरी तरह से हार हुई और इनकी राजधानी श्रीरंगपट्टनम में घुस के बैठ गए BEIC के आदमी, इनकी खुद की राजधानी। सोचो, राजा की राजधानी में अगर अटैक करने वाले आ गए हैं तो राजा की कोई इंपॉर्टेंस है ही नहीं। और इस यहाँ पे जो संधि हुई ना, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट दो बात लिखी जाती हैं। एक तो इनसे तीन करोड़ रुपए का हर्जाना मांगा कि भैया तेरे कारण हमें तीन करोड़ का नुकसान हुआ है, वो तीन करोड़ तुझे भरने हैं। अगर नहीं दे पाया तीन करोड़ रुपए तो अब क्योंकि इंस्टेंट तो होंगे नहीं, तो इसके दो बेटों को BEIC ने कहा हम ले जा रहे हैं, जिस दिन तीन करोड़ पूरे हो जाएं अपने बेटों को आज़ाद करा लेना। यानी देखो, राजा के सामने उसके दो अल्पायु, बहुत छोटी उम्र के बेटे इसके सामने कंपनी ले जा रही है। क्यों? क्योंकि या तो तीन करोड़ रुपए भी कैश दे दे, नहीं दे सकता, एक दो महीने बाद दे देगा, तब तक तेरे बेटे हमारे पास रहेंगे। और फिर इतिहास में इनका वर्णन आगे नहीं मिलता। दूसरा जो ये था ना मैसूर, इसका एक बहुत बड़ा हिस्सा BEIC प्लस मित्र, मित्र समझ रहे हो, ये वाले, इन लोगों को दे दिया। तो जो जो प्रॉपर्टी पिताजी ने बनाई थी कितनी मशक्कत करके, कितनी मेहनत करके, इतने सालों में, वो सब प्रॉपर्टी का आधा हिस्सा इन दोनों के पास चला गया। तो सिकुड़ के रह गया मैसूर। और अगर मैसूर की टेरिटरी सिकुड़ेगी तो ये मानना कि कमाई के साधन भी सिकुड़ेंगे, और कमाई सिकुड़ेगी तो सेना पे काम कैसे करेगा, और सेना पे काम नहीं करेगा तो फिर जीतेगा कैसे, फिर तो खत्म होना ही होना है। चलो, ये सब चल रहा था। जो ये बाप बेटे हैं ना, हैदर अली और टीपू सुल्तान, ये लोग बहुत ज़्यादा इम्प्रेस थे फ्रांस के तौर तरीकों से। और ये जो टीपू सुल्तान है, ये तो फ्रांस में जो उन्होंने क्रांति की थी 1789 में, फ्रांस में क्रांति हुई थी ना, समानता, स्वतंत्रता, बंधुत्व का नारा जिसने दिया, उस टाइम ये भी एक्टिव था। और इसने, टीपू सुल्तान ने फ्रांस से मदद भी मांगी थी। और फ्रांस में उस टाइम एक बहुत बड़ा चेहरा उभरा था नेपोलियन बोनापार्ट का। आप लोगों ने सबने नाम सुना होगा नेपोलियन बोनापार्ट। नेपोलियन ने इनको कहा था कि मैं तुम्हारी मदद ज़रूर करूंगा, पर पहले मैं अपने देश में निपट लूं और जो आसपास मेरा कुछ काम फैला है इसको निपटा लूं, फिर मैं तुम्हारी मदद करूंगा। ये फ्रांस से मदद की उम्मीद में बैठा था टीपू सुल्तान। 1799, 1789 में फ्रांस में राज्य क्रांति हुई है, वहाँ भी उथल पुथल मची हुई है। इसके 10 साल बाद 90 से 92 में तो तीसरे युद्ध में हार ही गया। 99 में कहते हैं इन्होंने एक लेटर लिखा 98 में, एक साल पहले, एक लेटर लिखा फ्रांस के नेपोलियन के पास। किसने? टीपू ने। और इसने कहा मुझे आपकी मदद चाहिए और मुझे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को यहाँ जड़ से ख़त्म करना है। ब्रिटिशर्स से ऑलरेडी चिड़े हुए थे फ्रेंच वाले, क्योंकि उनकी और उनकी आपस में पहले से टक्कर थी। तो नेपोलियन बोनापार्ट ने उस चिट्ठी का जवाब दिया और कहा कि भाई मैं तुम्हारी हंड्रेड परसेंट मदद करूंगा, बशर्ते मैं अपनी प्रॉब्लम्स से पहले उबर जाऊं। कहते हैं वो चिट्ठी मस्कट में पकड़ी गई, यूरोप में पकड़ी गई और वो चिट्ठी बीईआईसी के हाथ लग गई। बीईआईसी ने जैसे ही चिट्ठी पढ़ी तो बीईआईसी अलर्ट हो गई कि आने वाले टाइम में फ्रांस मदद करने वाला है किसकी? टीपू की। और अगर फ्रांस और टीपू एक हो गए तो ये हमें हरा भी सकते हैं, क्योंकि फ्रांस के पास ताकत में कोई कमी नहीं थी और भविष्य में ऐसा होगा ही होगा, ये बात दिख रही थी बीईआईसी को। 1798 में वैसे अजीब हुआ आ, कि ये हार गए। जो ये फ्रांस वाले थे ना, ये मिस्र में नील नदी के आसपास का जो इलाका था इसमें हार गए। लेकिन उस हार से ये नहीं था कि ये यहाँ नहीं आएंगे। अंग्रेज़ों को लगा बेशक हार गए, चार साल बाद दोबारा आ गए तो तो हमें इस आदमी का जड़ से सफाया कर देना चाहिए जो उनको उकसा के यहाँ बुलाता है, यानी टीपू का। अब चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ 1799 में, और इस युद्ध का टारगेट कोई संधि नहीं थी बीईआईसी, सिर्फ एक टारगेट था, टीपू सुल्तान का खात्मा करना, क्योंकि अब ना इनको प्रॉपर्टी चाहिए थी और ना ही कोई इनसे सेना और इस तरह का सहयोग। अब इनका टारगेट था कि फ्रेंच ईस्ट इंडिया, ये फ्रांस जो शक्ति के रूप में आ जाएगा तो हमारा बड़ा मुश्किल हो जाएगा व्यापार करना। इसीलिए टीपू का मर्डर या टीपू की हत्या टारगेट बना के चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध लड़ा गया और इसमें टीपू की हत्या, टीपू का मर्डर भी हो गया। तो इस तरह से मैसूर जो एक बहुत शक्तिशाली राज्य बन सकता था, लेकिन धीरे धीरे करके खात्मे की तरफ आ गया। और आंग्ल मैसूर युद्धों में चार युद्धों में तीन में ही संधि हुई, चौथे में तो टीपू सुल्तान हारा और मारा गया। चार युद्धों में देखो, दो में पिताजी ने काम, कमान संभाली, दूसरे के मिड में बेटा आया और चौथे में बेटा भी एक्सपायर हो गया। तो चार युद्ध हुए हैं। ये मैप अगर समझ में आया तो दोबारा से एक शॉर्ट में कहानी बता दूं। बीईआईसी बंगाल, बिहार, उड़ीसा की दीवानी मिल चुकी थी इलाहाबाद की संधि में। पेशवा ताकतवर थे, इनके ऊपर अटैक नहीं करेंगे तुरंत से। निजामों ने उनको खुश करने के लिए उत्तरी सरकार वाला इलाका पहले से गिफ्ट कर दिया था। कर्नाटक पहले से उनके फेवर में था क्योंकि मद्रास में इनका पहले से फोर्ट बना हुआ था। त्रावनकोर भी उनका संगी साथी था, दोस्त था। अकेला पड़ेगा मैसूर, ये बात दिख रही थी मैसूर को भी, इसलिए मैसूर एक्टिव हो गया। और मैसूर में डिंडीगुल में आधुनिक शस्त्रागार की स्थापना की हैदर अली ने। हैदर अली को थोड़ा सा मौका इसलिए मिल गया पनपने का क्योंकि 1761 में हैदर अली को दिक्कत थी पेशवाओं से और दिल्ली में बैठे औरंगजेब के बाद वालों से। उन दोनों को देखे तो वहां वंशज कमजोर हुए, इनके ऊपर अटैक कर दिया पानीपत की तीसरी लड़ाई, तो वो थोड़ा सा मेंटली फ्री हुआ, अपने ऊपर काम किया, अपने ऊपर काम किया तो थोड़ा पैसा भी कमा लिया होगा।
उसी दौर में पेशवाओं ने मैसूर पे अटैक कर दिया। हैदर अली ने समझदारी से 35 लाख रुपए देके और संधि कर ली। निजामों को कह दिया बीआईसी ने तुम भी अटैक करो, तो हैदर अली ने कहा भाई तुम आज अटैक कर रहे हो, कल तुम कहाँ जाओगे जब बीआईसी वापस भागेगा। इनको भी मना लिया। बीआईसी ने यहाँ से मद्रास से मैसूर पे अटैक किया जो भारी साबित हुआ, और हैदर अली इनको इतना खदेड़ा इसने कि उनके किले के अंदर घुस के संधि की, और संधि की शर्तें हैदर अली के अकॉर्डिंग थी। तो पहली क्योंकि मद्रास में हुई है तो मद्रास की संधि से युद्ध का अंत हुआ। कुछ साल बाद दोबारा आ गए 80 में, 80 से युद्ध चलते चलते 84 पहुंचा। 82 में हैदर अली की डेथ हो गई जो किसी को पता तक नहीं चली। टीपू ने कमान संभाल ली। युद्ध इतना खिंच गया, दोनों परेशान थे। मंगलौर में संधि की और मंगलौर की संधि में कहा तेरे क्षेत्र तेरे, मेरे क्षेत्र मेरे, तेरी सेना के जो बंदी हैं मैंने भी रिहा कर दिए, तू भी रिहा कर दे। तो ये 4 साल बाद युद्ध खत्म हो गया। 1790 में दोबारा से युद्ध, तीसरी बार युद्ध शुरू हुआ और इस युद्ध में 90 से 92 में अंग्रेजों की ताकत इतनी बढ़ गई क्योंकि तब तक पेशवा और निज़ाम उनके फेवर में थे। टीपू की धर्मांध नीतियों के चलते पेशवाओं ने भी इनका साथ छोड़ दिया क्योंकि ये मुस्लिम बना रहे थे बहुत सारी जनता को। तो पेशवा और निज़ाम बीआईसी मिलके अटैक करते हैं मैसूर के टीपू सुल्तान के ऊपर, और ये अटैक इतना भयानक था कि इसकी राजधानी तक इनकी पहुंच बन गई और इनकी राजधानी में घुस के बैठ के संधि की गई 3 करोड़ रुपए, और नहीं दे पाया तब तक तब तक तेरे बेटे हमारे पास रहेंगे, और आगे से भविष्य के लिए कहीं ना कहीं उनको कमज़ोर करने के लिए इस इलाके पर कब्जा करवा दिया इनका, इनके अंडर ले लिया, पैसे खुद खा लेगी कंपनी। तो चौथे का टारगेट सिर्फ क्या बनाया कि इसका मर्डर करना है, क्योंकि ये आदमी किससे कांटेक्ट बना रहा है, नेपोलियन से, जिसका कि सिक्का चलता था फ्रांस से। तो फ्रांस कल को हमारे ऊपर हावी ना हो जाए, कंपनी ने टारगेट कर लिया इसको खत्म करना है। और खत्म करने का तरीका क्या था कि संधि नहीं करनी, सिर्फ इसको मार डालना है। चौथे आंग्ल मैसूर युद्ध में टीपू सुल्तान भी मारा गया। यानी 4 युद्ध हुए। पहले में पिताजी की जीत हुई मद्रास में घुस के, दूसरे में मंगलौर में संधि हुई, बराबरी पर लगभग रहे, तीसरे में राजधानी में घुस के इनकी में इनकी बेइज्जती की गई, ये हारे एक तरह से, और चौथे में इनका मर्डर हो गया। तो दूसरे चौथे में पिताजी और बेटे को बहुत नुकसान रहा। ये आज का एक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था और बहुत सारे लोगों को ये लाइफ लॉन्ग ही समझ में नहीं आता कि युद्ध क्यों हुए, इन युद्ध के कारण क्या थे। अगर आपने मैप ढंग से देख लिया तो मुझे 100% श्योरिटी है कि ये आपकी समझ में आ गया होगा। ठीक है, अभी मैं देख रही थी मोदी जी लाइव आए हुए थे, स्पीच दे रहे थे। कोरोना लगातार बढ़ रहा है, लेकिन पैनिक मचाने की ज़रूरत किसी को भी नहीं है। बहुत ज़्यादा डरने से कुछ नहीं होने वाला। अपनी सेफ्टी सिक्योरिटी रखो, अपने घर में ज़रूरी दवाइयाँ रख लो और बहुत ज़्यादा चीज़ों का कलेक्शन नहीं करना, पर बेसिक चीज़ें अपने घर में रखना। ऐसा ना हो कि हम बिल्कुल फ्री होके बैठे रहें। अभी वो सर्कुलर भी मैं पढ़ रही थी कि अनाज मंडियों को 31 मार्च तक बंद कर दिया। थोड़ा सा कॉन्शियस रहो, बाहर कम से कम निकलो, जितना हो सके ना अवॉइड करो कहीं भी आना जाना।
लगातार जो धीरे धीरे करके ये फैल रहा है ना, ये कल को महामारी भी बन सकता है। इटली का एग्जाम्पल देखो, इटली ने इस बीमारी को कैजुअली ले लिया, इटली की हालत देखो कैसी हो गई। तो इंडिया में हमें इसे कैजुअली नहीं लेना है, ये एक महामारी बने उससे पहले हमें अलर्ट हो जाना है, कम से कम बाहर निकलना है, बेसिक नीड की ज़रूरतें अपने घर पे रख लो, लेकिन इतना मत इकट्ठा करो कि देश में फिर एकदम से कमी पड़ जाए या चीज़ों की कीमतें बहुत ज़्यादा उछल जाए। हाँ, बेसिक चीज़ें, अगर किसी के घर में कोई बीमार है जिसको लगातार कंटिन्यूसली दवाइयाँ चाहिए तो उन दवाइयों को थोड़ा सा सेफ हैंड रहते हुए अपना रख लेना, लाके बेसिक चीज़ें इकट्ठी कर लेना। बेसिक से मेरा मतलब है भाई आटा आपके घर में हो पाँच सात दिन के लिए, अगर मार्केट बंद होता है, अगर होगा नहीं, उम्मीद नहीं है, लेकिन अगर हो तो इतना हो कि भाई पाँच सात दिन आपका घर जो है वो नॉर्मल चल सके। बहुत ज़्यादा चीज़ें कलेक्ट नहीं करनी हमें कि छः महीने बंद हो, ऐसा नहीं होगा। इतना बड़ा देश है, इतनी आबादी है, सब कुछ बंद नहीं हो सकता, लेकिन फिर भी सेफ हैंड रहना आपकी हमारी जिम्मेदारी है। सेफ्टी पहली प्रायोरिटी है। कम से कम बाहर निकलना है, नए नए लोगों से नहीं मिलना है, अपने घर तक सीमित रहो, जितना हो सके बाहर कम से कम जाओ, ठीक है। अलर्ट रहो, बार बार अपने जैसे बता रहे हैं कि भाई हैंड वॉश करते रहो, थोड़ा सा सफाई का ध्यान रखो, अपनी सेहत पे काम करो, खाना ऐसा खाओ ताकि बीमार ना हो। इम्यूनिटी वीक हो गई तो फिर बात भारी पड़ जाएगी, ठीक है। वैसे इतना कोई पैनिक मचाने की जरूरत नहीं है, ठीक है, एक बीमारी के रूप में है, थोड़ा कॉन्शियस रहेंगे तो इसको हम लोग हरा भी सकते हैं। ऑल द बेस्ट, पढ़ते रहिए, खुश रहिए, मस्त रहिए और अब सबसे ज़रूरी है स्वस्थ रहिए, ठीक है। Good night.